नमस्कार, मैं हूँ शेखर और स्वागत है आपका ऑडियो प्रोडक्शन के इस पहले लेक्चर में, इस पहले LESSON में, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ आज कि two track editing, like podcast editing या फिर uh, आप VOICE OVER EDITING, किसी भी AUDIO BYTE को क्लीन करना, एडिट करना कैसे आप कर सकते हैं। तो हम शुरुआत करेंगे टू ट्रैक सॉफ्टवेयर से। वैसे मल्टी ट्रैक सॉफ्टवेयर भी होते हैं, वहाँ भी editing होती है, बट uh, फ़िलहाल VOICE OVER वगैरह के लिए बेस्ट होता है कि आप टू ट्रैक editing करें। तो फ़िलहाल मैं जो सॉफ्टवेयर यूज़ में लेता हूँ उसका नाम है साउंड फोर्ज और वो है ये साउंड फोर्ज प्रो 11.0। ये मेरे सॉफ्टवेयर का नाम है। सोनी का ये सॉफ्टवेयर है, आपको ऑनलाइन मिल सकता है, आप खरीद सकते हैं, ज़्यादा महँगा नहीं है। मैं फ़िलहाल इस पर editing करता हूँ और जब आप इस सॉफ्टवेयर को खोलते हैं तो ये कुछ इस टाइप का लेआउट आपको नज़र आता है, खाली पूरा ब्लैंक, कुछ नहीं होता है इसमें। ऊपर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस दिख जाएँगे, ये क्या काम करते हैं, कैसे काम करते हैं। मैं आज फ़िलहाल आपको इसका पूरा लेआउट समझाने वाला हूँ। देन नेक्स्ट LESSON में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे editing करी जाती है, कैसे VOICE OVER या फिर आप PODCAST अगर घर से बनाना चाहते हैं तो कैसे उसे अच्छा रिकॉर्ड कर सकते हैं। मोबाइल पे बहुत सारे लोग करते हैं, स्पॉटिफाई और दुनिया भर की जितनी भी अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स है वहाँ डालते हैं, बट एक प्रोफेशनल टच अगर आपको चाहिए तो उसके लिए आपको क्या करना होगा वो सब मैं आपको बताने वाला हूँ। तो फ़िलहाल हम सबसे पहले चलते हैं फ़ाइल। फ़ाइल पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऑप्शन आता है न्यू एंड ओपन। बाकी सब है नॉर्मल है, सारे सॉफ्टवेयर्स में नज़र आता है, इसलिए मैं नहीं बता रहा हूँ। न्यू पर जब आप जाएंगे तो आपके सामने एक विंडो आ जाएगी। ये विंडो आपको दिखाई देगी। ये बेसिकली आपका ऑडियो जो क्वालिटी है उसको मेंटेन करने के लिए है। Sample rate, bit depth, channel. Sample rate जो इन दिनों में अभी फ़िलहाल मैं अगर बात करूँ तो यूज़ हो रही है 48,000, बट मैंने इसको 44,100 पे इसलिए रखा हुआ है कि सिर्फ मुझे editing समझानी है आपको, इस वजह से आप इसे 48,000 पर भी रख सकते हैं। दूसरा आता है बिट डेप्थ, तो यहाँ भी आप जाएंगे 8 बिट से 16, 24, 32, फ़िलहाल लोग 32 पर भी कर रहे हैं, 64 पर भी कर रहे हैं, बट 24 ये बीच का है, आप इस पर कर सकते हैं। तीसरी सबसे ज़रूरी चीज़ जो है, कुछ लोगों के साथ में ये होता है कि वो रिकॉर्डिंग ऑन कर देते हैं, उनकी एक ही चैनल में साउंड आता है। तो गुरु बात ये है कि जब आप रिकॉर्डिंग करते हैं, VOICE OVER जब आप रिकॉर्ड करते हैं, मुंह से जब भी कोई साउंड निकलेगी वो मोनो होगी। आप जब भी सुनेंगे स्पीकर के बीच में रहकर, दोनों तरफ में लेफ्ट राइट स्पीकर है, सेंटर में आपको हमेशा आवाज़ सुनाई देगी किसी भी एंकर की, किसी भी VOICE OVER artist की, वो सेंटर में सुनाई देगी, इसलिए हम उसे मोनो कहते हैं। तो यहाँ पर भी आप मोनो ही सिलेक्ट करेंगे। यहाँ दूसरा ऑप्शन स्टीरियो भी है, बाकी और भी ऑप्शन है, बट VOICE OVER वगैरह में ये बाकी ऑप्शंस कोई काम के नहीं है। आप मोनो और स्टीरियो यहाँ पर फोकस करना है। तो हम मोनो पर चले जाते हैं, ओके करते हैं, ये ब्लैंक फाइल खुल गई है।
आप देखेंगे कि ये पूरी ब्लैंक है। अगर मैं इसी को स्टीरियो करता तो जहाँ ये बीच में एक ब्लू लाइन नज़र आ रही है, यहाँ पर हो जाती दो ब्लू लाइन, लेफ़्ट राइट। तो फ़िलहाल हम वापस वहीं चले जाते हैं। तो यहाँ पर अब आप कुछ भी रिकॉर्ड कर सकते हो, किसी भी फाइल को रिकॉर्ड कर सकते हो, ये आपका एक नया पूरा प्रोजेक्ट है। सेकंड हम आ जाते हैं ओपन। ओपन करते हो तो यहाँ आप अपना नॉर्मली जो भी voice OVER आपके पहले के पड़े हैं, AUDIO BYTE पड़ी हुई है, आप उन्हें डायरेक्ट इस प्रोजेक्ट में लाके एडिट कर सकते हो। लाइक मैंने ये उठा लिया है, मैं ले आया हूँ यहाँ पर। अब इसको जहाँ से भी चलाना है वहाँ क्लिक किया, क्लिक करने के बाद में आप सीधे प्ले कर सकते हो, रोक सकते हो।
लैंग्वेज से ही साफ झलक रहा था।
तो ये तो मैंने आपको ऊपर के टूल्स से करके दिखाया, बट आप अगर सीधे करना चाहें तो जितने भी आज तक डॉ बने हैं, डिजिटल ऑडियो वर्क स्टेशन, जितने भी सॉफ्टवेयर हैं, आप स्पेस बार जब भी दबाएंगे
एक बार एक व्यक्ति देर रात बड़ी ही व्यथित।
तो प्ले हो जाएगा, स्पेस बार वापस से दबाएंगे तो रुक जाएगा। तो ये यहाँ से भी कर सकते हैं और आप स्पेस बार से भी कर सकते हैं। editing कैसे क्या इसमें होनी है वो मैं आपको नेक्स्ट बताऊंगा। आगे आ जाते हैं एडिट पर। एडिट में ये इतने सारे आपको ऑप्शंस दिख रहे हैं। सिंपल है, कट, कॉपी, पेस्ट, जो हम आज तक पढ़ते आए हैं, देखते आए हैं। कॉपी के आगे वही कंट्रोल सी, कट के आगे कंट्रोल एक्स। ये कहाँ कैसे काम आता है एक बार मैं वापस से जाता हूँ इसमें। आपको मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक या कोई भी चीज़ आपने दूसरी, ये मैंने सेलेक्ट करी, इसको कंट्रोल सी मैंने दबाया है और मैंने जाके यहाँ पर पेस्ट कर दिया तो ये पेस्ट हो गया। Control C control V, simple. तो ये इस तरीके से काम करता है। अब आ जाते हैं व्यू में। ये सबसे ज़रूरी चीज़ है जो मैं अब आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पर आप अपना पूरा लेआउट डिसाइड करते हैं कि आपको इस पूरे लेआउट में क्या-क्या चाहिए। लाइक टूल बार में अगर आप जाते हैं तो आपसे ये बहुत सारी चीज़ें पूछता है कि आपको टूल बार में क्या-क्या चाहिए। ऊपर जो प्रोसेस है ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर भी नज़र आ सकती है। जैसे ये एक एडिशनल मैंने यहाँ पर डाला हुआ है। अब मैं अगर इस इफेक्ट पे क्लिक करता हूँ, अप्लाई करता हूँ, तो एक अलग से मेरे पास में ये बार आ जाता है। इसे मैं चाहूँ जहाँ पर रख सकता हूँ। फ़िलहाल मुझे ये कहीं पे भी नहीं चाहिए, मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। आप इसे यहाँ भी ले जा सकते हैं जहाँ पर अलग से रखना चाहें। तो ये टूल बार का तो ये सीन हुआ। एक्सप्लोरर मतलब आप जो ओपन से कर रहे थे काम वो आप सीधे एक्सप्लोरर से भी कर सकते हैं। मेन जो चीज़ है आपके अभी काम आने वाली वो है चैनल मीटर। अभी आप स्क्रीन के राइट साइड में अगर देखेंगे तो मैं जैसे ही इसे क्लिक करता हूँ तो ये एक मीटर मेरे सामने आ जाता है। अब ये क्या काम करता है?
जो भी AUDIO BYTE आप एडिट कर रहे हैं, सुन रहे हैं, उसे उसका लेवल कितना है, कितने डीबीज तक वो जा रही है, कानों को वो सुख भी दे रही है या दुख दे रही है, डिस्टॉर्शन पर जा रही है, अगर मैं टेक्निकली बात करूँ तो वो सब कुछ आपको यहीं से पता चलता है। लाइक मैं इसे वापस से चला,
एक बार एक व्यक्ति देर रात बड़ी ही व्यथित अवस्था में।
आप देख रहे हैं माइनस माइनस सिक्स डी बी
एक बार एक व्यक्ति देर रात बड़ी ही
ऑलमोस्ट इतना ये जा रहा है। अगर मैं इसका वॉल्यूम बढ़ा देता हूँ,
एक बार एक व्यक्ति
रेड हो गया, वो क्लिप कर गया, मतलब एकदम अजीब सा साउंड आने लगा है। तो मैं इसे कंट्रोल जेड और फिलहाल बंद कर देता हूँ। तो ये आपके बहुत काम आने वाला है गुरु, बहुत काम आने वाला है। तो ये तो हुआ व्यू का जो आपके फ़िलहाल काम आने वाली चीज़ है। नेक्स्ट इंसर्ट में ये दिखा रहा है एम फॉर मार्कर रीज़न। तो ये क्या काम आती है चीज़ें, ये लाइक हम इसमें जाते हैं। अभी मुझे यहाँ से और यहाँ तक, मान लीजिए ये ये पूरा एरिया मुझे पसंद नहीं है, नहीं गलत से रिकॉर्ड हो गया ये मान लीजिए, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर क्लिक किया और मैंने एम दबा दिया। ये देख रहे हैं आप, मार्कर लग गया, लेकिन इस पर तीन क्यों आया है? चलिए खैर, यहाँ तक मुझे चेंज करना था, मैंने यहाँ क्लिक किया, एक और एम, एक बार और एम दबाया और मार्कर लग गया। तो ये तीन और चार क्यों, बाकी एक और दो, तो एक गुरु यहाँ पर है पूरे ऑडियो की स्टार्टिंग में और दूसरा है एकदम लास्ट में। तो ये ऑलरेडी लगा हुआ आएगा, डिफ़ॉल्ट आपको मिलेगा। अब ऑब्वियसली जब आप अगला मार्कर लगाएंगे तो तीन और चार ही होगा और उसके बाद अगला बढ़ता चले जाएगा, पाँच छः सात आठ, जितना भी आपको चाहिए वो सब धीरे धीरे बढ़ता चले जाएगा। हाँ तो सॉरी मैं भूल गया, यहाँ यहाँ मैंने मार्कर लगाया और यहाँ मैंने मार्कर लगाया। अब इसको मैंने डबल क्लिक करके सेलेक्ट किया और देन मैं सिंपल कीबोर्ड के डिलीट बटन को प्रेस करूँगा और डिलीट हो जाएगा। मार्कर से ये फ़ायदा है, आप जहाँ चाहें वहाँ मार्कर लगाएं और उसके बाद में डिलीट करते चले जाएं। ये तो सिंपली मैंने आपको बता दिया है। तो ये मार्कर का हो गया। रीज़न भी कुछ ऐसा ही काम करता है, क्या करता है वो मैं आपको बताऊंगा आगे। ट्रांसपोर्ट, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। आर्म एंड रिकॉर्ड। आर्म बोले तो आप गाड़ी में बैठते हैं, चाबी लगाते हैं, इग्निशन ऑन करते हैं, दैट इज़ आर्म सिंपली भाषा में। और रिकॉर्ड तो रिकॉर्ड है गुरु, कंट्रोल आर दबाओगे रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन उससे पहले आर्म करना ज़रूरी है, मतलब गाड़ी में चाबी लगाना ज़रूरी है ना, बस वैसे ही। आजकल तो खैर वो डायरेक्ट बटन दबाने वाली भी गाड़ियाँ आ गई हैं। एनीवेज प्रोसेस, ये जो पूरी चीज़ें आपको दिखाई दे रही है, auto trim, bit depth, channel converter, E Q, fade, ये बहुत सारी चीज़ें हैं और ये डिटेल में ही मैं आपको बताऊंगा तभी आपको समझ में आएगी। इफ़ेक्ट है, इफ़ेक्ट में डिस्टॉर्शन आ जाता है, डायनेमिक्स आ जाते हैं, डायनेमिक्स में कंप्रेसर है।
Gapper, sniper, noise gate, pitch, reverb, vibrato, delay, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी। ये एक एक करके मैं डिटेल में ही आपको बताऊंगा, तो धीरे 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 आपको वो समझ आने लगेगी। देन हम आ जाते हैं टूल्स। टूल्स में भी अलग अलग ऑप्शंस हैं, जैसे जैसे हम आगे बढ़ते चले जाएंगे मैं आपको बताता चलूँगा। एफ एक्स फेवरेट्स, यहाँ पर आप अगर इस सॉफ्टवेयर के अलावा भी आपके पास में कुछ और वी एस टीज़ हैं, वी एस टीज़ क्या होते हैं, प्लगइन्स क्या होते हैं, मैं बताऊंगा आपको, वो हैं तो आप यूज़ कर सकते हो। ऑप्शंस में वही सब चीज़ें, चैनल मीटर एंड सारी चीज़ें आपको दिखाई देगी। बट यहाँ पर प्रेफरेंसेस में जाकर आपको एक काम करना होगा जो ज़्यादातर स्टूडेंट गलत ही करते हैं, वो अपना ऑडियो डिवाइस टाइप सेलेक्ट नहीं करते हैं। आप अगर नॉर्मली लैपटॉप का नॉर्मल आप साउंड कार्ड यूज़ कर रहे हैं तो आपको ज़रूरत नहीं है कुछ भी छेड़ने की, लेकिन अगर आपने प्रोफेशनल ऑडियो इंटरफेस लगाया, लाइक मैंने लगाया हुआ है A C O four all B two, ये मेरा ऑडियो इंटरफेस है। ये फ़िलहाल मैं अभी चेंज नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरे कंप्यूटर ने उसे ऑटोमेटिकली डिटेक्ट किया हुआ है माइक्रोसॉफ्ट साउंड मैपर ने। तो आप यहाँ पर रिकॉर्ड और प्लेबैक, प्लेबैक बोले तो आउटपुट, रिकॉर्ड बोले तो रिकॉर्डिंग इनपुट हो गया आपका। तो आज के लिए तो इतना ही, बाकी मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट LESSON में, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि audio editing कैसे करनी है और आप उसे कैसे एक परफेक्ट voice ओवर में तब्दील कर सकते हैं पूरी editing के साथ में। तो मिलते हैं नेक्स्ट LESSON में, धन्यवाद।